ओम शांति। आज बाप दादा के अव्यक्त रूप के चले हुए 14 दिसंबर 1997 के मधुर महावाक्यों पर मनन और चिंतन करेंगे। आज की मुरली का विषय है, व्यर्थ और नेगेटिव को अवॉइड कर अवार्ड लेने के पात्र बनो। आज बाप दादा अपने परमात्म प्यार के पात्र आत्माओं को देख रहे हैं। परमात्म प्यार आनंदमय झूला है, जिस सुखदाई झूले में सदा झूलते रहते हैं। परमात्म प्यार अनेक जन्मों के दुखों को एक सेकंड में समाप्त कर देता है। परमात्म प्यार सर्वशक्ति संपन्न है, जो निर्बल आत्माओं को शक्तिशाली बना देता है। ऐसे श्रेष्ठ परमात्म प्यार के आप कितनी थोड़ी सी आत्माएं पात्र हो। ऐसी श्रेष्ठ पात्र आत्माओं को बाप दादा देख देख हर्षित होते हैं। बाप दादा यही बच्चों को दुआएं देते हैं। इसी परमात्म प्यार में लवलीन रहो। ऐसे लवलीन आत्माओं के पास कोई भी परिस्थिति व माया की हलचल आ नहीं सकती। लवलीन आत्माओं के सर्व शक्तियों के आगे माया आंख उठाकर भी नहीं देख सकती। आपका तीसरा नेत्र, ज्वालामुखी नेत्र, माया को शक्तिहीन कर देता है।
अभी तो माया भी समझ गई है कि अब हमारा राज्य गया कि गया, इसलिए माया से घबराओ नहीं, खुशी खुशी से सर्वशक्तियों के आधार से उनको विदाई दो, आने का चांस नहीं दो, विदाई दो। वो भी ब्राह्मण आत्माओं से, श्रेष्ठ आत्माओं से वार करते करते थक गए है। यानी बाबा कह रहे हैं कि परमात्म प्यार में अगर लवलीन रहेंगे तो कोई भी प्रकार की माया का वार उसका सामना कर सकते हैं।
यानी हमें इसकी दो साइड्स हैं। एक साइड है जो बाबा ने बताई कि परमात्म प्यार के पात्र, सारे विश्व में बाबा ने कहा आप थोड़ी सी आत्माएं परमात्म प्यार के पात्र हो। फिर उसके बाद बाबा ने परमात्म प्यार का जो जादू है वो बताया कि परमात्म प्यार से ये होता है, ये होता है, ये होता है, सारी दुनिया के दुख दर्द एक सेकंड में भूल जाते हैं, है ना। बहुत कुछ बाबा ने बताया। फिर बाबा ने कहा कि इस परमात्म प्यार, ये तो पर बाबा की साइड हो गई ना, परमात्म प्यार, अच्छा, और उसके हम पात्र हैं। अब हमारी साइड से बाबा कह रहे हैं कि बच्चे, बाबा ये चाहते हैं कि इस परमात्म प्यार में सदा लवलीन रहें, अर्थात अपनी तरफ से भी उस परमात्म प्यार में खोए रहें। तो अगर ऐसा करोगे तो फिर आपको किसी प्रकार की माया, विघ्न, परिस्थिति वगैरह वो आएगी ही नहीं, क्योंकि ऑलरेडी आप परमात्म प्यार में लवलीन हो। और परमात्म प्यार की जो शक्ति है, जो तुम्हारे पास शक्तियाँ होंगी, उससे वो डरेगी, माया भी डरेगी, परिस्थितियाँ भी भाग जाएंगी। तो इसलिए बाबा कह रहे हैं, मैं बच्चों को कहता हूँ कि सदा लवलीन रहो। फिर माया का बताया है कि वो भी थक गई है, माया बिल्कुल आंख उठा के भी नहीं देख सकती ऐसे लवलीन बच्चों से।
आप सबका अनुभव क्या कहता है?
हम्म,
अभी माया में पहले जैसी शक्ति है,
हाँ, हम्म,
उसमें शक्ति है या आप शक्तिशाली हो?
हम्म,
फिर बाबा कहते हैं सदा शक्तिशाली हो।
हम्म,
तो माया को कह दें कि अभी जाओ,
हाँ। हम्म।
आप उसे नहीं बुलाना।
हम्म।
बाप माया को कहते हैं अभी समाप्त करो,
हम्म।
तो माया बाप को कहती है मुझे आवाहन करते हैं, तो बाप क्या करें?
हम्म। हम्म।
अगर किसी भी प्रकार की कमजोरी, चाहे मन में, चाहे वचन में, चाहे संबंध संपर्क में आती है, तो समझो माया को आवाहन किया।
क्योंकि कमजोरी का ही दूसरा नाम माया है। तो बाबा ने बताया कि माया के जाने का समय हो चुका है, माया समझ गई है अब मेरे को बधाई लेनी है, थक चुकी है वार कर करके। और ये भी बताया कि माया वार करती रही, बच्चे उसको जीतते रहे। धीरे धीरे इस खेल में माया थक के हार गई है, वो समझ गई है ये बच्चे अब शक्तिवान बन गए, मेरे में वो ताकत नहीं है। फिर बाबा कहते हैं कि टाइम भी आ गया माया के जाने का, उसको छुट्टी दें, जाओ। तो फिर बाबा कहते हैं कि जब हम बा-, बाबा माया से पूछते हैं तो वो कहती है कि ये मुझे खुद बुलाते हैं, मैं तो छुट्टी लेने को तैयार हूँ, खुद बुलाते हैं। और खुद बुलाने के बाबा ने बताया किसी प्रकार का, चाहे वो मन में है, चाहे वचन में है, चाहे संबंध संपर्क में है, किसी प्रकार की भी अगर कमजोरी है तो समझो वो गेट है, वो माया का आवाहन है।
तो बाबा ने कहा ब्राह्मण जन्म अर्थात सदा उत्साह में रहना और औरों को भी उत्साह में लाना, यही ब्राह्मणों का ऑक्यूपेशन है। वह ब्राह्मण तो मुख से कथा करते हैं, आप ब्राह्मण मुख से भी बोलते तो उत्साह दिलाने के लिए बोलते हैं। कैसी भी आत्मा हो, चाहे आपके विरोधी आत्मा हो, क्योंकि हिसाब किताब भी यहाँ ही चुकतू होना है।
ये बात हमने बहुत अच्छी बात कही कि विरोधी क्यों बनते हैं और कोई कारण नहीं है। कई समझते हैं कि ज्ञान को नहीं समझ रहा, कोई समझते हैं कैसे। बाबा ने कहा तुम्हारे जो बचे हुए हिसाब किताब हैं वो भी तो यहीं ख़त्म होने हैं ना, तो विरोध उसको मदद करता है ख़त्म होने में, इसलिए विरोध भी ना समझो।
लेकिन कैसी भी आत्मा हो, ब्राह्मणों का काम है उत्साह भरी कहानी सुनाना,
हाँ, वो कथा सुनाते हैं, हम उत्साह भरी कहानी सुनाते हैं।
उत्साह की बातें सुनाना। वह रोता हो,
हाँ,
आप उन्हें उत्साह में नचा दो। जब कोई दिल में उत्साह होता है तो क्या होता है?
आज
पाँव नाचने लगते हैं। उत्साह मिटाने वाली बातें होती हैं और होंगी, लेकिन बाप दादा इस वर्ष में यही सब बच्चों से शुभ आश रखते हैं। बीती सो बीती। आज तक जो भी कैसी भी आत्माएं संबंध संपर्क में रही हैं, जैसी भी हैं, चाहे नेगेटिव भी हैं, सामना करने वाली भी हैं, ब्राह्मण जीवन को हिलाने वाली भी हैं, लेकिन इस वर्ष में नेगेटिव और वेस्ट दृष्टिकोण समाप्त करो। स्नेह दो, शक्ति दो। अगर स्नेह नहीं दे सकते, शक्ति नहीं दे सकते, तो देखते सुनते संपर्क में आते वेस्ट और नेगेटिव बातों को दिल में धारण करने में अवॉइड करो।
ये सेकंड स्टेज है।
मन और बुद्धि में धारण नहीं हो, अवॉइड करो, परिवर्तन करो। नेगेटिव को व वेस्ट को परिवर्तन करके दिल में समाओ। ऐसे दोनों बातों को जो अवॉइड करेगा उसको बाप दादा द्वारा, ब्राह्मण परिवार द्वारा बहुत अच्छे ते अच्छा, बड़े ते बड़ा अवार्ड मिलेगा।
अवॉइड करो, अवार्ड पाओ।
और आत्माओं को तो अवार्ड देने वाली आत्माएं होती हैं, और आत्माओं को तो अवार्ड देने वाली आत्माएं होती हैं।
और आत्मा, हाँ, आत्माएं होती हैं।
अवार्ड मिलता है ना, तो ये परमात्म अवार्ड है। अवॉइड करो, अवार्ड लो। हिम्मत है।
हाँ, एक तो बाबा ने कहा परिवर्तन कर लो, अगर नहीं कर सकते परिवर्तन करके धारण करो। कोई परिस्थिति आती है, कोई विघ्न आता है, कोई व्यक्ति आता है, तो उसकी बात को सीधा धारण नहीं करो। मान लो वो नेगेटिव है, उसको चेंज करके धारण करो, पॉजिटिव करके। अगर ऐसा नहीं कर सकते तो फिर अवॉइड करो, ये देखते सुनते सब कुछ करते उसको अवॉइड करो।
तो ये वर्ष विदाई और बधाई का है और इस वर्ष में विशेष जो बच्चों ने संकल्प किया है वो प्रैक्टिकल में करने वालों को बाप दादा की एक्स्ट्रा मदद भी मिलेगी। सिर्फ दृढ़ रहना, बीच बीच में ड्रामा पेपर लेगा, लेकिन संकल्प में दृढ़ रहना। संकल्प रूपी पांव हिले नहीं, अचल रहे तो बाप दादा द्वारा एक्स्ट्रा मदद की अनुभूति होगी। सिर्फ लेने की शक्ति चाहिए। एक बल एक भरोसा, कुछ भी हो जाए बनना ही है। ये संकल्प रूपी पांव मजबूत रखना, तो बातें आएंगी भी, लेकिन ऐसे ही अनुभव करेंगे जैसे प्लेन में बादल नीचे रह जाते हैं, स्वयं बादलों के ऊपर रहते हैं। बादल एक मनोरंजन का दृश्य बन जाता है। ऐसे कितने भी काले बादलों जैसी बातें हों जिसमें कुछ समस्या का हल या समाधान उस समय दिखाई न भी दे, लेकिन ये दृढ़ निश्चय हो कि ये बादल आए हैं जाने के लिए, ये बादल बिखरने वाले ही हैं, रहने वाले नहीं हैं। ऐसे उड़ती कला की स्टेज पर स्थित हो जाओ तो कितने भी गहरे काले बादल बिखर जाएंगे और आप दृढ़ता के बल से सफल हुए ही पड़े हैं।
तो बाबा ने कितना सुंदर सिंपल एग्जाम्पल देकर बताया कि जैसे आप प्लेन में जा रहे हो तो प्लेन तो बादलों से ऊपर उड़ता है, तो नीचे आपको बादल दिखाई देते हैं और बिल्कुल काले घने बादल भी होते हैं। कई बार वो ऐसा घेर लेते हैं कि लगता है कि बिल्कुल अंधेरा ही हो गया है। लेकिन ये प्लेन में बैठने वाले को पता है कि मैं बादलों से ऊपर हूँ और ये बादल लगा सदा नहीं रहने वाले, इससे तो बाहर निकल ही आना है और ये तो बिखर जाएंगे तो, तो फिर क्लियर हो जाएगा। तो उड़ती कला, उसको फिर बाबा ने उड़ती कला का जोड़ा है कि अपनी उड़ती कला की स्थिति में रहोगे तो नीचे के बादल मनोरंजन का एक साधन बन जाएंगे कि हम बादलों से ऊपर उड़ रहे हैं, है ना। वो अरेबियन नाइट की स्टोरीज में भी आता है ना कि मैजिक कारपेट थी, उसके ऊपर बैठे थे और नीचे की सब परिस्थितियों को ऐसे क्रॉस कर रहे थे जैसे खेल देख रहे हो। तो बाबा ने बहुत अच्छा एग्जाम्पल दिया, स्थिति का एग्जाम्पल है।
कई बच्चे कहते हैं दिन प्रतिदिन और ही ऐसी बातें बढ़ती क्यों हैं?
हम्म,
जिन बच्चों को धर्मराजपुरी में क्रॉस नहीं करना है,
हाँ, हम्म,
उन्हों के संगम के इस अंतिम समय में स्वभाव संस्कार के सब हिसाब किताब यहाँ ही चुकतू होने हैं।
हम्म,
धर्मराजपुरी में नहीं जाना है। आपके सामने यमदूत नहीं आएंगे।
हम्म,
ये बातें ही यमदूत हैं जो यहाँ ही खत्म होनी है।
हाँ, इसलिए
इसीलिए बीमारी बाहर निकलकर खत्म होने की निशानी है।
यानी ये भी बहुत अच्छा बाबा ने समझाया है, बहुत ही अच्छी एग्जाम्पल दी है कि यूं भी देखा जाता है जब युद्ध, मल्ल युद्ध होता है, कोई पहलवान कुश्ती करते हैं तो ताकतवर पहलवान से उसके मुकाबले का पहलवान सामने लाया जाता है और फाइनली जो होता है बिल्कुल रुस्तम होता है, उसके साथ मुकाबला होता है चैंपियनशिप के लिए, उसको फिर प्राइज़ मिलता है। तो भगवान कहता है कि जिन्होंने पास विद ऑनर होना है उनको यहाँ ही सारे परीक्षाएं आएंगी तो बड़ी दिखेगा ना मेरी बढ़ गई, क्योंकि वो ता, ताकतवर है, उसको खुश होना चाहिए कि मेरे आगे बड़ा इम्तिहान आया है, जैसे बड़ी क्लास में बड़ा इम्तिहान, और इसलिए आया है, बाहर निकला ही इसलिए है। बीमारी भी डॉक्टर कहते हैं, दवाई देते हैं बाहर निकले ख़त्म होने के लिए। जैसे कहते हैं सांप कहीं दिख जाए तो वो मरने के लिए आता है, क्योंकि दिखता नहीं तो पता नहीं लगता, दिखे तो लोग उसको छोड़ते नहीं, कहते हैं इसको ख़त्म कर दो। इस प्रकार से बहुत अच्छा बाबा ने कहा है कि ज़्यादा परीक्षाएं आना तुम्हारे खुशकिस्मती की निशानी है कि तुम इस लायक हो इसके पात्र हो के यहीं पर तुम्हारे हिसाब किताब चुकते हो, तुम धर्मराजपुरी से विद ऑनर पास करो। दूसरी बात, बाबा ने कहा जमदूत नहीं आएंगे, तो ये बातें ही जमदूत हैं, और जब रहेंगी नहीं तो जमदूत आएंगे ही नहीं।
ये चुकतू होने के लिए बाहर निकल रहे हैं, उन्हों का काम है आना, आपका काम है उड़ती कला द्वारा, सकाश द्वारा परिवर्तन करना।
हम्म हम्म
घबराओ नहीं, अपने शस्त्र छोड़ नहीं दो।
हम्म
जो घबराता है ना, हाथ में चीज होती है वो भी गिर जाती है।
हाँ।
तो जब ये मन में भी घबराते हैं ना, तो शस्त्र व शक्तियां जो हैं वो गिर जाती हैं, मर्ज हो जाती हैं।
हाँ।
इसलिए घबराओ नहीं, पहले से ही पता है। त्रिकालदर्शी बनो, निर्भय बनो, कोई कैसा भी हो, आप दिल से स्नेह दो, शुभ भावना दो, रहम करो, निर्माण बन उसको आगे रख, आगे बढ़ाओ। जिसको कहा जाता है कारण रूपी नेगेटिव को समाधान रूपी पॉजिटिव बनाओ। ये कारण, ये कारण, ये कारण, कारण व समस्या को पॉजिटिव समाधान बनाओ। बाप से क्या वायदा किया है?
यानी कहते हैं ना, ये परीक्षा आ गई, ये परीक्षा आ गई, ये परीक्षा आ गई, तो उस परीक्षा पास करने के लिए आई है। उसको पास करोगे यानी वो कारण खत्म, परीक्षा खत्म हो जाएंगी, तुम आगे बढ़ जाओगे। यहाँ तक कहा है कि दूसरे को आगे रख के, खुद निर्वाण रख के उसको आगे बढ़ाओ, तो फिर वो आपका स्नेही तो बनेगा ही ना। हम्म,
बाप से क्या वायदा किया?
हम्म,
स्व परिवर्तन से विश्व का परिवर्तन करेंगे।
यही वायदा है ना। हाँ।
कैसी भी बातें हों, बातों को बदलने के लिए मदद भले लो, लेकिन ये बदलना ही मुश्किल है, ये सर्टिफिकेट नहीं दो।
हम्म, हाँ, हम्म, हाँ, किसी के लिए ये कहना ये तो बदलेगा ही नहीं, ये मत कहो।
किसने आपको अथॉरिटी दी है सर्टिफिकेट देने की?
हाँ हाँ।
तो ये सोचना कि ये तो होना ही नहीं है, ये तो ठीक होगा ही नहीं, किसने आपको जज बनाया?
हम्म हम्म
ऐसे ही जज की कुर्सी पर बैठ जाते हो।
हम्म
या तो वकील बनते, बहुत कायदे कानून बताते, बहस करते, ऐसा नहीं ऐसा, ऐसा नहीं ऐसा।
हम्म हम्म हम्म
ना वकील बनो ना जज बनो।
हम्म
ये अथॉरिटी बाप दादा ने दी नहीं है। जो निमित्त हैं उनका सहयोग लो। वो निमित्त आत्माएं भी बाप दादा की राय से करती हैं, अपनी मनमत नहीं चलाती हैं। तो इस वर्ष में ये सब बातें समाप्त करो, अर्थात मन से परिवर्तन करो, अवॉइड करो, ऊपर पहुंचाया जिम्मेवारी खत्म।
हाँ।
आपसे परिवर्तन नहीं होता तो निमित्त आत्माओं तक पहुंचाना ये आपका फर्ज है। फिर खुद लॉ हाथ में नहीं उठाओ, तभी अवार्ड के पात्र बनेंगे।
कई करते हैं कि बात को निमित्त आत्मा तक पहुँचाते हैं, लेकिन उसके बाद एक्सपेक्ट करते हैं कि जो हमने कहा है निमित्त आत्मा उसी अनुसार फैसला करें बाबा कहते ये तुम्हारा काम नहीं है, उन तक पहुँचाओ, वो भी अपनी मनमत नहीं चलाती तो तुम अपनी मनमत कैसे चला रहे हो।
करें। स्नेह क्या नहीं कर सकता,
हम्म।
और ये परमात्म स्नेह है, परमात्म प्यार है, वो क्या नहीं कर सकता। असंभव ब्राह्मण डिक्शनरी में है ही नहीं। उत्साह वाला कभी भी किसी भी बात में निराश, दिल शिकस्त नहीं होता। इसमें ऐसे नहीं समझो
हम्म।
ये तो बड़ों की जिम्मेवारी है, हम तो डायरेक्शन पर चलने वाले हैं। नहीं, स्व परिवर्तन से सर्व के संबंध संपर्क में परिवर्तन लाने की जिम्मेवारी हर छोटे बड़े की है। जब बाप दादा पूछते हैं क्या बनेंगे, तो सभी क्या कहते हैं?
हाँ। हाँ।
विश्वराजन बनेंगे। छोटा मोटा भी नहीं, विश्व महाराजा बनेंगे। तो जब विश्व महाराजा बनने की जिम्मेवारी है तो संबंध संपर्क में परिवर्तन करने की जिम्मेवारी नहीं है।
हम्म। हाँ।
चलो कहाँ झुकना भी पड़े, क्या ब्रह्मा बाप को झुकना नहीं पड़ा?
हम्म।
विरोध नहीं देखा?
सबसे ज्यादा गाली तो ब्रह्मा बाप ने खाई।
हम्म। हम्म।
ऑपोजिशन सबसे बड़ा ब्रह्मा बाप ने देखा। अगर दो चार भी ऑपोजिशन में है तो क्या बड़ी बात है।
हम्म। हाँ।
टीचर्स अर्थात ये, ये इस पॉइंट को आप एक्सप्लेन करेंगे।
हम्म। हम्म।
अगर दो चार भी ऑपोजिशन में है तो क्या बड़ी बात।
ब्रह्मा बाबा कह रहे हैं कि ब्रह्मा बाबा ने तो कितनी अपोजिशन देखी, सारा का सारा समाज उस समय का, वहाँ के सारे बड़े बड़े मिनिस्टर्स सब उनके खिलाफ हो गए। तो अगर उन्होंने देखा तुमने दो चार ने तुम्हारा अपोजिशन कर लिया तो क्या बड़ी बात है।
हम्म। टीचर्स अर्थात सदा अपने फीचर्स द्वारा हर आत्मा की सेवा करे।
हम्म।
बोलने का टाइम नहीं हो कोई हर्जा नहीं। एक सेकंड में अपने हर्षित दिल से, हर्षित मन से, परमात्म स्नेह से, परमात्म स्नेह द्वारा, दृष्टि द्वारा उसको भी हर्षित बना दे। टीचर्स अगर कभी परेशान होते भी हो, गलती से होना नहीं चाहिए, लेकिन गलती से हो भी जाते हो तो फौरन बाप दादा से कनेक्शन जोड़कर रूह रूहान करके उसी समय अपने को ठीक करो।
हाँ।
आप बाप दादा से कनेक्शन नहीं कर सकते हो क्या?
हम्म।
आपके पास वायरलेस सेट नहीं है क्या?
हम्म।
आजकल तो सैटेलाइट है, वो तो फौरन हो जाता है।
हम्म। हम्म।
तो टीचर्स के पास है, सबके पास है, सिर्फ समय पर यूज करो।
हम्म।
समय पर सिर्फ स्मृति का स्विच ऑन करो बस।
जैसे आज की दुनिया में बटन दबाने से खाली कहीं जो भी चाहिए आपको मिल जाता है सैटेलाइट के द्वारा। ऐसे ही आप वायरलेस का स्विच, वाइसलेस का दबाओ, तुरंत आपका कनेक्शन हो जाएगा।
फिर देखो सेकंड में परिवर्तन होता है या नहीं। बाप दादा को तो टीचर सबसे ज्यादा याद रहती हैं। क्यों? जो भी सेवा के निमित्त हैं तो ब्रह्मा बाप की भुजाएं बनकर निमित्त हैं, तो बाप समान सेवा में है ना, इसलिए ऐसे निमित्त सेवाधारी बाप दादा को सदा याद है। इसलिए अभी मुझे बदलना है, मुझे बिगड़ी को बनाना है, दूसरा बिगाड़े मेरा काम है बनाना। ये शिकायत नहीं, ये बिगाड़ते हैं, ये करते नहीं, वो बिगाड़ने में होशियार, आप अपने काम में होशियार। बिगाड़ने वाला होशियार, बनाने वाला कम क्यों? आप होशियार हो जाओ। बिगाड़ने वाला क्या भी करे तो बिगड़ी को बनाने वाले बाप समान आत्माएं हो।
अच्छा, चारों ओर के परमात्म प्यार के सुखमय आनंदमय झूले में झूलने वाली लकी और लवली आत्माओं को सदा दृढ़ संकल्प द्वारा समाधान स्वरूप श्रेष्ठ आत्माओं को सदा परमात्म अवार्ड लेने के पात्र हीरो पाठधारी आत्माओं को सदा बाप दादा की पालना का रिटर्न देने वाले बाप के दिल तख्त नशीन आत्माओं को बाप दादा का पदम गुणा अरब खरब से भी ज्यादा याद प्यार और नमस्ते। सो ये थी बाबा की आज की मुरली, जिसमें बाबा ने कहा कि व्यर्थ को, नेगेटिव को अवॉइड करो, समाओ, और ना तो जज बनो ना वकील बनो। और परीक्षा आती है क्योंकि आप लायक हैं, सबके आगे नहीं आती। और बाबा कहते हैं दो चार ऑपोजिशन अगर है भी तो भी क्या बात है, आपको सतर्क रखने के लिए आते हैं। बाबा की मुरली बहुत प्रैक्टिकल, अप्लाई करने वाली, रोज दिन की जिंदगी में हमें कितनी शिक्षा देने वाली है मुरली। आप कुछ कहेंगे?
यानी इसमें बाबा ने हमको लवलीन रहने का बताया है, दूसरा अपनी स्थिति को उड़ती कला का रखने का बताया है, उससे आपको मनोरंजन होगा। और परिस्थितियाँ क्यों आती हैं और ज़्यादा क्यों आती हैं उसका भी समझाया है कि ये तुम्हारे लिए अच्छा है कि यहीं सब कुछ ख़त्म हो जाए तो तुम पास विद ऑनर होके जाओ, ना कि कुछ साथ बची हुई परिस्थितियाँ ले जाओ जो फिर तुम पास विद ऑनर नहीं हो होगे। अच्छी तरह से समझाया, क्योंकि बच्चों के अंदर प्रश्न तो उठते हैं, मेरे आगे इतनी परीक्षाएं, फिर वो अपना तो छोड़ो, हमारी बड़ी बड़ी दादियां हैं, मान लो दादियों को शारीरिक व्याधि है, इतनी बड़ी बड़ी योगी दादियां सत्तर साल से योग लगा रही हैं, वो भी बीमार होती हैं। इस तरह की जो उनको आती हैं तो उसका बाबा ने समाधान दिया।
ओम शांति।